Hello students, welcome back. हम अपने प्रीवियस Video में आपको Chapter akbari lota समझा चुके हैं। ये किस तरीके से हास्य व्यंग से भरपूर ये Chapter हमने पढ़ा और साथ में ये भी बताया कि वो जो पंडित जी थे उन्होंने किस तरीके से अंग्रेज को बेवकूफ़ बनाकर वो बेढंगा सा लोटा उन्हें akbari lota बनाकर खूब महंगे में बेच भी दिया और लाला जी की समस्या का हल भी निकाला। तो ये सारी चीजें हमने इस पहले वाले पार्ट, इस पार्ट में पढ़ी। अब इस पार्ट के प्रश्न उत्तर देखेंगे। तो ये प्रश्न उत्तर हमसे क्या-क्या पूछ रहे हैं, ये पार्ट के आधार पर पूछ रहे हैं, उसी आधार पर हम इसके उत्तर देंगे। तो चलिए देखें क्या बोल रहा है ये प्रश्न। तो प्रश्न पहला है, लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे। लाला झाऊ झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया। आपके विचार से वे चुप क्यों रहे, अपने विचार रखिए। तो ये तो हमने Chapter में ही बताया था भाई, अगर उस समय वो कुछ बोलते तो वो पैसे वाली बात निकल आती। तो ये वहीं पर आपको कि उन्होंने चुपचाप वो लोटा ले लिया और कुछ भी नहीं बोला, तो उसका क्या कारण था ये बताना। लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया क्योंकि वे अपनी पत्नी का अदब मानते थे, मतलब उसकी इज्जत करते थे। दूसरा, वे पत्नी के तेज तर्रार स्वभाव से भी अवगत थे, जिसके सामने वे कमजोर पड़ जाते थे। पत्नी बहुत तेज तर्रार थी तो वो कुछ नहीं बोलते थे उनके सामने कि भाई एक बोलेंगे तो फिर बहुत ज्यादा सुनना पड़ेगा, इसलिए चुपचाप ले। उन्होंने सोचा अभी तो लोटे में पानी मिला है, यदि चूं या कर दी तो कहीं बाल्टी में भोजन ना करना पड़ जाए। मतलब कि अगर मैंने इस लोटे के बारे में कुछ भी बोला कि तुम इस लोटे में पानी लेकर क्यों आई हो, किस लिए आई हो, क्या है, तो ऐसा ना हो कि कहीं बीबी मुझे बाल्टी में भोजन परोस दे और बोले कि खाओ, तो इस चीज से वो डर गए। अर्थात इससे भी बुरी स्थिति का सामना करना पड़ेगा, यानी कि जो बुरी स्थिति उनके सामने आई थी इससे भी बुरी स्थिति आ सकती थी अगर उन्होंने कुछ और बोला होता। लाला झाऊलाल जी ने फौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। आपके विचार में लाला झाऊलाल ने कौन-कौन सी बातें समझ ली, तो मतलब तुरंत कौन सी स्थितियां उन्होंने समझ ली थी, हमें ये बताना है। दो और दो जोड़कर स्थिति का समझना अर्थात परिस्थिति को भांप जाना, यानी कि जो परिस्थितियां चल रही हैं उसका अंदाजा तुरंत लगा लेना कि आखिर चल क्या रहा है। लोटा गिरने, गिरने पर गली में मचे शोर को सुनकर भीड़, भीड़ आंगन में एकत्र हो गई। मतलब तो लोटा जो है ना गिरा था और तुरंत वो अंग्रेज बहुत तेज गुस्सा आने लगा था। तो क्या हुआ था कि वहां पर बहुत ज्यादा भीड़ उनके आंगन में एकत्र होने लगी थी।
एक अंग्रेज को भीगे हुए तथा पैर सहलाते हुए देखकर लाला समझ गए कि स्थिति गंभीर है। मतलब एक अंग्रेज दाखिल हुआ जो ऊपर से लेके नीचे तक भीगा हुआ था और अपने पैर के अंगूठे को जो है वो मल रहा था, तो वो तुरंत ही समझ गए कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई है, स्थिति गंभीर है, क्योंकि लोटे से अंग्रेज को चोट लगी थी। अब ये झगड़ा करेगा, इसलिए इस समय उनका चुप रहना ही ठीक है। अब वो समझ गए थे कि ये जो अंग्रेज है वो आकर मुझसे झगड़ा करेगा, इसलिए चुपचाप इसकी बात सुनते रहो। तो वो सारी परिस्थितियां उन्होंने देखी, समझी और अंदाजा लगा लिया कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ घटने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेज के सामने बिलबासी जी ने झाऊलाल को पहचानने तक से क्यों इनकार कर दिया? आपके विचार में बिलबासी जी ने ऐसा अजीब व्यवहार क्यों कर रहे हैं, स्पष्ट कीजिए। वो ऐसा, उन्होंने ऐसा इसलिए किया कि अगर वो बोलते कि हम पहचान जा, पहचानते हैं इस व्यक्ति को, तब वो लोटे वाली कहानी के ऊपर जो है अंग्रेज वो संदेह कर लेता। अब उन्हें तो वो लोटा बेच के पैसा कमाना था, इसलिए उन्होंने लाला जी को पहचानने से ही इनकार कर दिया, क्योंकि अगर वो पहचानेंगे नहीं तो जो अंग्रेज है वो लोटा बहुत आसानी से खरीद लेगा, इसलिए उन्होंने लाला को पहचानने से मना किया था। तो कैसे लिखेंगे? अंग्रेज के सामने बिलबासी जी ने झाऊलाल को पहचानने से इनकार कर दिया था ताकि अंग्रेज का क्रोध शांत हो जाए और अंग्रेज को जरा भी संदेह ना हो। अंग्रेज बहुत कुछ गुस्से में था, अगर बोलता कि मैं जानता हूं तब तो उसका गुस्सा और बढ़ जाता, मगर यहाँ पे पहले गुस्सा शांत करना था, तब अपनी गोटी फिट करनी थी उनको, तो उन्होंने मना किया, गुस्सा शांत हुआ। और अगर वो बोलते तो यहाँ संदेह हो जाता कि ये सबकी मिली मिली जुली भगत है हमको बेवकूफ बनाने की, कि लाला झाऊ ललका आदमी है। वह अपनी योजना भी पूरी करना चाहते थे जिससे पैसों की व्यवस्था हो सके। तो बिलबासी जी यहाँ योजना पूरी करना चाहते थे जिससे उनको पैसा मिल सके। बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, लिखिए। मतलब बिलबासी जी रुपयों का प्रबंध कहाँ से करके लेके आए थे अपनी बीबी की उससे, तो वो लिखेंगे। बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी किया था। मतलब वो जो उनकी बीबी गले में पहनती थी जंजीर, उसमें ताली रहती, ताली मतलब चाबी रहती थी, उसको निकाला था, खोल के उसमें से पैसे निकाले थे और उसको लेकर आए थे लाला जी को देने के लिए। जब वो देने के लिए यहाँ आ ही रहे आए ही थे तो तभी देखा कि घर में जो है इतना बड़ा बवाल मचा हुआ है, एक अंग्रेज अंगूठा पकड़े बैठा है और इतनी सारी भीड़ उनके आंगन में इकट्ठा है। तो ये कांड तब हुआ था। तो उन्होंने पैसे का प्रबंध कहाँ से किया था? अपने ही घर में अपनी ही बीबी के संदूक से उन रुपयों को चुराया था।
आपके विचार से अंग्रेज ने यह पुराना लोटा क्यों खरीद लिया? आपस में चर्चा करके वास्तविक कारण की खोज कीजिए। तो क्या है, भारतीय सभ्यता और संस्कृति बहुत पुरानी है, ठीक है, तो उसकी जो चीजें पुरानी मिलती हैं वो बहुत बहुमूल्य होती हैं और कीमती, मतलब इतनी ज्यादा कीमती होती कहीं आप उसका रेट भी नहीं पता कर सकते हो कि कितनी होंगी। तो इस कारण से जो है अंग्रेज को लगा अरे इतना इतना पुराना लोटा हमें इतनी आसानी से मिल रहा है, तो उसने तुरंत खरीद लिया। तो यहाँ क्या दिया है, भारतीय संस्कृत सभ्यता, संस्कृति, कला और ऐतिहासिक वस्तुओं में हमेशा से ही विदेशियों को आकर्षित किया है। क्यों? क्योंकि ये बहुत पुरानी रही है, इसलिए अंग्रेज हमेशा इसकी तरफ आकर्षित हुए। अंग्रेज को भी पुरानी ऐतिहासिक चीजें इकट्ठा करने का शौक था, यानी जो अंग्रेज आया था जिसको पैर में चोट लगी थी ना, उसको भी पुरानी चीजें इकट्ठा करने का शौक था, क्योंकि जिस समय उसके ऊपर लोटा गिरा था वो नीचे दुकान में ऐतिहासिक चीजें ही खोज रहा था। जब लाला जी के हाथ से लोटा छूट के नीचे गिरा था तो उस समय वो दुकान में ऐतिहासिक चीजें ही खोज रहा था। ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि दुकान में से पुरानी पीतल की मूर्तियां खरीद रहा था उस समय नीचे। अंग्रेज ने बिलबासी के कहने पर लोटा akbari lota समझकर 500 रुपए में खरीद लिया था। बिलबासी के कहने पर उसे अंग्रेज उसने समझा कि वो पुराना बेढंगा लोटा akbari lota है और 500 रुपए में उसको खरीद लिया था। नेक्स्ट, इस भेद को मेरे सिवा मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। बिलबासी जी ने यह बात किससे और क्यों कही, लिखिए। तो किससे कही थी? जब लाला जी को उसने पैसे लाके दिए थे तब उन्होंने पूछा था ना पैसे का प्रबंध कहाँ हुआ, तो तब उन्होंने ये चीज जवाब दी थी कि ये कैसे हुआ ये मैं ही और मेरे ईश्वर जानते हैं, आप उन्हीं से पूछ लीजिएगा। तो कैसे बिलबासी जी ने ये बात लाला झाउलमल से कही, क्योंकि बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी करके किया था। इस रहस्य को वो झाऊलाल के सामने खोलना नहीं चाहते थे। उन दूसरे उन्हें घर पहुंचकर उन रुपयों को भी यथास्थान पर रखना था। तो वो अब ये सब चीजें नहीं बता सकते थे कि ये हमने अपने ही घर से, भाई पंडित होते हुए अपने घर से क्यों चोरी करेंगे, तो ये इसलिए उनको नहीं बताना चाहते थे। उस दिन रात्रि में बिलबासी जी को देर तक नींद नहीं आई। समस्या झाऊलाल की थी और नींद बिलबासी की उड़ी, तो क्यों, लिखिए। जिस समय उन पैसे का इंतजाम के लिए बोला था और पैसे का इंतजाम नहीं हो पाए थे तो बिलबासी जी को सारी रात नींद नहीं आई थी बहुत देर तक, तो ये क्यों कारण था। झाऊलाल की सहायता के लिए बिलबासी जी ने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चोरी किए थे। अब उन्होंने चोरी तो कर लिए थे मगर उनको नींद नहीं, भाई जब हम कोई गलत काम करते हैं तो हमें नींद कैसे आ सकती है, तो वही काम किसके साथ हुआ, झाऊलाल जी के साथ हुआ। उन्होंने चोरी तो कर लिया मगर उन्हें नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही थी, वो बहुत ज्यादा परेशान थे।
अब वे अपनी पत्नी के सोने की प्रतीक्षा में थे ताकि वह पैसे चुपचाप संदूक में रख दें। इस प्रकार समस्या झाऊलाल की थी और नींद जो है वो बिलबासी की उड़ी हुई थी। अब पैसे उन्हें वापस रखने थे, इंतजार कर रहे थे कि बीबी सोए तो हम भाई रखें। तो वो चिंता, वो घबराहट कि ऐसा ना हो कि मैं रख रहा हूं तो वो वापस पत्नी जाग जाए, तो वो जो डर था वो उनके अंदर बैठा हुआ था। तो जब उन्होंने रख दिया तब कहीं जाकर वो निश्चिंत होकर सो चुके थे। तो समस्या किसकी थी? झाऊलाल की, और नींद किसकी उड़ी? बिलबासी जी की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लेकिन मुझे इसी जिंदगी में चाहिए, अजी इसी हफ्ते में ले लेना। सप्ताह में से उनका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? झाऊलाल उनकी पत्नी के बीच इस बातचीत से क्या से क्या पता चलता है, लिखिए। अब उनके बीच बातचीत तो जब उन्होंने बोला था पत्नी ने कि मुझे ढाई सौ रुपए चाहिए, तो उन्होंने बोला था ना कि एक हफ्ते में दे दूंगा, तो उन्होंने बोला एक हफ्ता मतलब इसी जन्म में, ऐसा ना हो कि अगले जन्म। तो वही चीज उन्होंने बोला, तो तात्पर्य सात दिन है या सात वर्ष, यानी कि सात दिन में ही दोगे या सात वर्ष में दोगे। तो इससे क्या तात्पर्य था? झाऊलाल और उनकी पत्नी के बीच इस बातचीत में से निम्नलिखित बातें पता चलती हैं। क्या? झाऊलाल की पत्नी को अपने पति झाऊलाल के वादे पर भरोसा नहीं था, मतलब वो बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती थी झाऊलाल के ऊपर। उनकी पत्नी ने पहले भी कुछ मांगा होगा परंतु उन्होंने हाँ करने के बाद भी लाकर नहीं दिया होगा, यानी कि बीवी जब पहले भी कुछ मांगी होगी तो नहीं लाके दिया होगा, तो इस बार उन्होंने इस इस तरीके से बोला। तीसरा कारण, झाऊलाल बहुत ही कंजूस प्रवृत्ति के हो सकते हैं कि झाऊलाल जो है पैसे बहुत बचा के रखते हो, इसलिए वो जो है ऐसा बोल रही हूँ। फिर वह अपनी तर्क शक्ति से लाला जी को निरुत्तर कर दिया करती थी, मतलब उनकी तर्क शक्ति, भाई वो तेज तो थी, तेज तर्रार थी, तो अपनी जो शक्ति, बोलने की शक्ति होती थी वो लाला जी को एकदम निरुत्तर कर देती थी, मतलब उसके बाद लाला जी के पास बोलने के लिए शब्द नहीं बचते थे। तो ये आपके चार कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से बीबी ने बोला हो कि सात दिन मतलब इसी सप्ताह, ना कि सात वर्ष। नेक्स्ट, क्या होता यदि अंग्रेज लोटा ना खरीदता? अब सिचुएशन दी, अगर लोटा ना खरीदता तो कहां से होता? भाई पैसे तो लाए थे पंडित जी, तो अब वो क्या परिस्थिति होती? यदि अंग्रेज लोटा नहीं खरीदता तो बिलबासी जी को अपनी पत्नी से चुराए हुए रुपए लाला झाऊ लाल को देने पड़ते, अन्यथा झाऊ लाल अपनी पत्नी को पैसे नहीं दे पाते और पत्नी पत्नी के सामने बेइज्जत होते। तो भाई पैसे तो बिलबासी जी ले ही आए थे, बिलबासी जी लेकर ही आए थे, मगर यहाँ पर अब अंग्रेज वाला कांड हुआ था तो उन्होंने बेच के पैसे कमा लिए थे। लेकिन अब परिस्थिति क्या हो गई थी कि अगर नहीं हो, नहीं खरीदता तब तो भाई पैसे चुरा लिए थे, वही पैसे झाऊलाल को देने पड़ते और अगर जो क्या कहते हैं, नहीं तो उनकी बीवी जो है उनको बहुत बेइज्जती करती झाऊलाल की। तो ये चीजें आप यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होता यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता? अगर पुलिस, वो अंग्रेज सीधे आंगन में चढ़ के ना, आपको सिचुएशंस दी जा रही हैं, आप क्या किस तरीके से करते हैं। यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता तो संभवतः लाला झाऊलाल को गिरफ्तार कर लिया जाता और उन्हें जुर्माना देना पड़ता। कि अगर वो घर पे ना आने की बजाय सीधे पुलिस स्टेशन चला जाता तो ये उस परिस्थिति में झाऊलाल जी जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए जाते और उन्हें जुर्माने के तौर पे और पैसे देने, तो पहले ही उनको बीवी को पैसे देने थे, फिर उन्हें जुर्माने के तौर पर भी पैसे देने पड़ जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होता यदि जब बिलबासी अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाल रहे थे तभी उनकी पत्नी जाग जाती? तो आपके सामने परिस्थितियां रखी जा रही हैं, अब आपको सोच के देनी है चीज। हम तो सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं, अब आप कितनी अपनी तर्क क्षमता से वहां पर उत्तर दे सकते हैं, ये बात है। ये आपके पास सामने तीसरी परिस्थिति रखी गई है, ठीक है। अंग्रेज लोटा नहीं खरीद पाता या ये चाहिए पुलिस के पास चला जाता। अब क्या होता कि अगर चाबी निकाल रहे होते और पत्नी जाग जाती, उस सिचुएशन में क्या होता? गले से चाबी निकालते समय यदि बिलबासी जी की पत्नी जाग जाती, चोरी जैसा घिनौना काम करने पर उन्हें अपनी पत्नी के समक्ष शर्मिंदा होना पड़ता और हो सकता है कि दोनों का झगड़ा भी हो सकता। हो सकता है कि झगड़ा होता ही, भाई चोरी कर रहे थे तो झगड़ा होता ही होता। तो यहाँ पे चोरी जैसा घिनौना काम करने के लिए शर्मिंदा होना पड़ता और दोनों में झगड़े की भी पूरी पूरी गारंटी थी कि झगड़ा हो ही जाता। अब हम आते हैं, आ गए अपने लास्ट क्वेश्चन। क्या दिया है? बिलबासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया वह सही था या गलत? अब बिलबासी जी ने जो प्रबंध किया पैसों का वो सही तरीका था या गलत? अब आपको अपनी तर्क क्षमता के आधार पर देना है कि आप क्या सोचते हैं, उस तरीके से देना है। जैसे बिलबासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया वह गलत था। एक तो पत्नी के रुपए चुराना सही नहीं था, दूसरा अपनी अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए किसी को उल्लू बनाना नहीं चाहिए था। मतलब अपना स्वार्थ करने के लिए उन्होंने अंग्रेज को उल्लू बनाया था ना, तो वो नहीं करना चाहिए था। जब अंग्रेज को ऐतिहासिक वस्तुओं के नाम पर अपने साथ हुए ठगी का पता चलेगा तो उसके मन में का विश्वास टूट जाएगा। जब अंग्रेज को पता चलेगा कि मुझे इसके हिसाब, इस हिसाब से इनको हमको लूटा गया है, तो उनका विश्वास जो है वो भारतीयों पर से उठ जाएगा। ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो इस तरीके से इस पाठ के जो हैं सभी प्रश्न उत्तर मैंने आपको समझाए। पाठ भाई मुझे पढ़ाने में तो बहुत मजा आया, आई होप आपको पढ़ने में बहुत मजा आया होगा। फिर लास्ट में जो क्वेश्चंस आपके सामने पुटअप किए गए कि बताइए ऐसा नहीं होता तो ऐसा कैसे होता, तो वो सिचुएशंस भी आप जरूर जो मैंने लिखाई है उसके अलावा भी कुछ और सोचने की कोशिश करिएगा, शायद कुछ आप और अच्छी सिचुएशंस रख सकें उसमें।
तो बस मेरी कोशिश यही है कि आप अपनी जो है क्षमता के हिसाब से प्रश्नों के उत्तर दीजिए, क्योंकि आप जितनी अपनी क्षमता का इस्तेमाल करेंगे आपकी तर्क शक्ति, बुद्धि शक्ति उतनी ज़्यादा डेवलप होगी और आप हिंदी को उतने अच्छे तरीके से लिख और समझ सकेंगे। तो ये चैप्टर समझने के लिए बहुत बहुत thank you, bye bye.